हेलो फ्रेंड्स, आज हम fundamental of life का सेकंड पार्ट पढ़ने जा रहे हैं। फर्स्ट पार्ट में हम लोगों ने इंट्रोडक्शन पढ़ा था सेल का और दूसरी चीज़ हमने उसकी हिस्टोरिकल बैकग्राउंड के बारे में पढ़ा था। तो सेकंड पार्ट के अंदर हम क्यों क्या पढ़ रहे हैं, इसके अंदर हम पढ़ रहे हैं difference between unicellular and multicellular organism के बारे में। उसके बाद हम लोग पढ़ेंगे difference between prokaryotic and eukaryotic cell के बारे में, टाइप ऑफ सेल के बारे में एंड साइज ऑफ सेल के बारे में। तो सेल की जो है स्टडी करनी है हमें यहाँ पर। तो सबसे पहले हम लोग पढ़ते हैं बेसिकली सेल की स्टडी कहलाती क्या है और सेल बायोलॉजी जिसे हम क्या कह सकते हैं, सेल बायोलॉजी कहलाती क्या है। तो जैसे कि हमने लास्ट लेक्चर में पढ़ा था कि सेल क्या है, स्मॉल रूम्स हैं, तो वो स्मॉल रूम हमारे काम कैसे करते हैं, ठीक है, उनका स्ट्रक्चर कैसा होता है, उनका फंक्शन क्या होता है। जब हम सेल की ये चीज़ें पढ़ते हैं कि सेल, वो जो सेल है वो छोटा सा रूम है, वो किस तरीके से काम कर रहा है, उसका स्ट्रक्चर क्या है, तो जब ये स्टडी हम लोग कर रहे होते हैं तो इसको हम कहते हैं सेल बायोलॉजी। यानी कि study of cell in both aspects, structural as well as functional, is known as cell biology. तो सेल बायोलॉजी के अंदर हम उसका शेप के बारे में पढ़ते हैं, उसके साइज़ के बारे में पढ़ते हैं, वो, अ, दिखता कैसे उसके बारे में पढ़ती हैं। ये सारी चीज़ें हमें किसके अंदर पढ़नी है, सेल बायोलॉजी के अंदर पढ़नी है। तो यहाँ पर आप एक डायग्राम देख पा रहे होंगे, तो ये डायग्राम हमारा है सेल का डायग्राम है। इसके अंदर आप देख पा रहे होंगे कि सेल, अ, का शेप जो है उसके अंदर अलग-अलग चीज़ें रखी हुई हैं, वो किस तरीके से काम कर रही हैं, पूरा फंक्शन क्या है, इस चीज़ को हम सेल बायोलॉजी के अंदर पढ़ेंगे। तो जब हम इसके बारे में पढ़ते हैं तो हमें क्या मिलता है, हमें देखने को मिलता है कि हमारे पास दो टाइप की, दो टाइप के ऑर्गेनिज्म है। दुनिया में कितने टाइप के ऑर्गेनिज्म है, दो टाइप के ऑर्गेनिज्म है। एक ऑर्गेनिज्म तो ऐसा है जिसके अंदर एक सेल ही सारे के सारे काम कर लेती है। एक ऑर्गेनिज्म कैसा है, वो सारे के सारे काम कर लेती है, यानी वो उसके स्ट्रक्चरल वर्क भी, उसकी स्ट्रक्चर ही बनाती है और उसके फंक्शन भी कर पाती है। और कुछ सेल ऐसी होती हैं कि जो कुछ ऑर्गेनिज्म ऐसे होते हैं जिसके अंदर मल्टीपल सेल्स होती हैं, अलग-अलग काम के लिए, अलग-अलग काम करने के लिए अलग-अलग सेल रखी हुई हैं, ठीक है। जिस तरीके से आप एग्जाम्पल लेके समझ सकते हैं कि एक स्को-, स्मॉल स्कूल है हमारा, एक छोटा स्कूल है हमारे पास, तो अगर वो छोटा स्कूल है उसकी स्टार्ट, स्टार्टिंग हुई है तो एक ही टीचर मल्टीपल काम कर पाता है, उन्हें बच्चों को पढ़ा भी लेगा, उनको बिठा भी लेगा, उनको घुमा भी देगा, उनको खिला भी देगा, एक ही टीचर सारे काम कर सकता है। जब स्कूल बड़ा होने लगता है तो आप क्या देखते हैं कि मल्टीपल टीचर रखे होते हैं मल्टीपल वर्क के लिए, ठीक है। कोई फिजिक्स पढ़ाने आ रहा होगा और बड़े-बड़े कोचिंग में बल्कि ऐसा भी होता है कि फिजिक्स के भी अलग-अलग सब्जेक्ट पढ़ाने के लिए आ रहा है, बायो का कोई टीचर है वो ये वाला टॉपिक बायो का ये वाले टीचर पढ़ाएंगे, फिजिक्स का ये वाला टॉपिक ये वाला टीचर पढ़ाएंगे। इस तरीके से अलग-अलग फंक्शन के लिए अलग-अलग टीचर को डिवाइड कर दिया जाता है। इसी तरीके से जो हमारे पास ऑर्गेनिज्म है उनके अंदर भी होता है कि जो छोटे स्मॉल ऑर्गेनिज्म हैं उनके अंदर एक ही सेल दोनों काम कर पाते हैं। कुछ ऑर्गेनिज्म ऐसे हैं जिनके अंदर मल्टीपल सेल्स हैं, जैसे, अ, हमारा ह्यूमन है उसके अंदर मल्टीपल सेल ऑर्गेनिज्म होते हैं, मल्टीपल सेलुलर ऑर्गेनिज्म है उसके अंदर मल्टीपल सेल्स होते हैं मल्टीपल काम करने के लिए। तो सबसे पहले हम पढ़ते हैं difference between unicellular and multicellular organism के बारे में।
तो यूनिसेलुलर ऑर्गेनिज्म के बारे में और मल्टी सेलुलर ऑर्गेनिज्म, यूनिसेलुलर हमारा जो होता है ऑर्गेनिज्म सिंगल सेल, उसके अंदर क्या होती है, एक ही सेल होती है। तो वो जो सिंगल सेल है वो ही फंक्शनल और स्ट्रक्चरल वर्क का काम करती है। जबकि मल्टी सेलुलर के अंदर क्या होती है, ऑर्गेनिज्म is multi cell, उसके अंदर मल्टीपल सेल होते हैं, अलग-अलग काम करने के लिए अलग-अलग सेल होती हैं। जैसे ह्यूमन है, ह्यूमन के अंदर न्यूरॉन्स भी हैं, ह्यूमन के अंदर रेड ब्लड सेल भी हैं, वाइट ब्लड सेल भी हैं। तो ये जो अलग-अलग टाइप की सेल्स हैं ये अलग-अलग काम कर रही होती हैं, ठीक है। तो ये बात समझनी है। दूसरी बात हमें याद रखनी है कि single cell form the structure as well as function. जैसे मैंने अभी बात करी कि वो दोनों काम करती है, स्ट्रक्चर बनाती है और फंक्शन का काम भी करती है। जैसे रेस्पिरेटरी वर्क है, न्यू-, न्यूट्रिशन वाला वर्क है, वो सिंगल सेल ही कर देगी, वो सारे काम कर देगी, वो मल्टी फंक्शनल है, वो हर काम करना जानती है। जबकि मल्टी सेलुलर के अंदर क्या है कि उस वो जो ऑर्गेनिज्म है, जैसे ह्यूमन है, उसके अंदर आपको डिफरेंट टाइप की सेल देखेंगे, वो डिफरेंट टाइप के काम कर रही होगी। तो जैसे मैंने अभी आपको एग्जाम्पल में बताया, न्यूरॉन है ह्यूमन के अंदर, ठीक है, वाइट ब्लड सेल है, रेड ब्लड सेल है, ठीक है, तो स्किन सेल है हमारे पास। ये जितनी भी सेल्स हैं हमारे पास, ये अलग-अलग सेल ही अलग-अलग सेल जो है अलग-अलग काम कर रही है। तो इस चीज़ को आप याद रखेंगे। अब जाहिर बात है, अगर वो यूनिसेलुलर की अगर हम बात करें तो यूनिसेलुलर सेल जो होंगी हमारी वो सिंपल स्ट्रक्चर होगा। उनका कैसा स्ट्रक्चर होगा, सिंपल, सिंपल ऑर्गेनाइजेशन, एक ही सेल है, उसके बारे में आपको डिस्कस करना है। जबकि मल्टी सेलुलर हमारा कॉम्प्लेक्स ऑर्गेनाइजेशन होता है। तो ये थर्ड पॉइंट आप याद रखें। उसके एग्जाम्पल आप यूनिसेलुलर के एग्जाम्पल याद रख सकते हैं कि बैक्टीरिया हमारे पास है, इसी तरीके से पैरामीशियम है, उसका डायग्राम भी आप देख सकते हैं, ये हमारा बैक्टीरिया का डायग्राम है और ये हमारा पैरामीशियम का डायग्राम है। तो इस तरीके से आप देख सकते हैं ये हमारी यूनिसेलुलर यानी बैक्टीरिया के अंदर एक ही सेल होती है, वो उसका स्ट्रक्चर ही बना रही है और वो उसका फंक्शन भी कर रही है। इसी तरीके से पैरामीशियम के अंदर भी आप देख पा रहे होंगे कि वो उसका स्ट्रक्चर बना रही है और वर्क भी कर रही है। जबकि मल्टी सेलुलर ऑर्गेनिज्म यानी ह्यूमन है, एनिमल्स है, प्लांट्स है, ये हमारे मल्टी सेलुलर हैं। इसके अंदर आपको क्या देखने को मिलेगा, अलग अलग सेल अलग अलग वर्क कर रही होंगी। तो ये कुछ डिफरेंसेस है मल्टी सेलुलर ऑर्गेनिज्म और सिंगल सेलुलर ऑर्गेनिज्म के बारे में। तो ये हमारा इंपॉर्टेंट टॉपिक था। इसके बाद जो नेक्स्ट टॉपिक हमें कवर करना है वो है हमारा difference between prokaryotic and eukaryotic cells के बारे में। प्रोकैरियोटिक सेल और यूकैरियोटिक। तो प्रोकैरियोटिक का आप मीनिंग समझ सकते हैं, प्रो मतलब प्रिमिटिव, कैरियोटिक मतलब न्यूक्लियस, यानी कि न्यूक्लियस से पहले वाली सेल्स, ठीक है, जब तक न्यूक्लियस नहीं बना है उससे पहले जो सेल तैयार हो गई हैं, ऐसा हम कह सकते हैं कि न्यूक्लियस के कंप्लीट होने से पहले जो सेल तैयार हुई हैं वो सेल हमारी क्या कहलाती है, प्रोकैरियोटिक सेल कहलाती है। मतलब अभी न्यूक्लियस हमारे पास कंप्लीट नहीं हुआ, मैच्योर नहीं हुआ, उससे पहले ही काम स्टार्ट हो गया है, वो हमारी सेल क्या कहलाई, प्रोकैरियोटिक सेल कहलाई। तो न्यूक्लियस हमारा हमारा भी मैच्योर नहीं है। सिंपल बात, तो प्रिमिटिव है, इनकम्प्लीट है क्योंकि अभी न्यूक्लियस कंप्लीट नहीं हुआ है, और सिंपल है। न्यूक्लियस कंप्लीट नहीं है, इसका जो न्यूट्रॉइड है, ठीक है, उसका जो सेल मेम्ब्रेन है वो सेल मेम्ब्रेन जो है अभी एब्सेंट है। आप ये कह सकते हैं कि जो न्यूक्लियस के अंदर पिन पॉइंट स्ट्रक्चर है उसके चारों तरफ जो न्यूक्लियस मेम्ब्रेन होती है वो एब्सेंट है, ठीक है। वो एब्सेंट होने की वजह से अभी हमारा न्यूक्लियस कैसा है, ट्रू न्यूक्लियस नहीं है। तो ये सारी बातें आप याद रखेंगे, न्यूक्लियर मेम्ब्रेन एब्सेंट है, टू न्यूक्लियस नहीं है, एब्सेंट है अभी टू न्यूक्लियस, और साइज इसका कैसा है, स्मॉल है। जबकि हमारे पास यूकैरियोटिक जो है, ये इसका डायग्राम देख सकते हैं आप प्रोकैरियोटिक का, जबकि हमारे पास यूकैरियोटिक सेल जो है वो आफ्टर न्यूक्लियस, यानी न्यूक्लियस इसमें कंप्लीट हो चुका है, न्यूक्लियस कंप्लीट होने के बाद सेल बनी है ये, तो एडवांस्ड हैं, कंप्लीट हैं और कॉम्प्लेक्स है, ठीक है, एडवांस भी हैं, कंप्लीट भी हैं और कॉम्प्लेक्स भी हैं। और इसके अंदर आपको ये याद रखना है कि हमारा न्यूक्लियस क्या हो चुका है, कंप्लीट हो चुका है। तो न्यूक्लियस मेम्ब्रेन प्रेजेंट है इसके अंदर, उसके बाद ट्रू न्यूक्लियस प्रेजेंट है इसके अंदर, और साइज इसका कैसा है, लार्जर देन, अ, प्रोकैरियोटिक सेल है, लगभग 50 टू 100 माइक्रोमीटर के करीब है। तो इसका डायग्राम आप यहाँ पर देख पा रहे हैं। इसके बाद एक डायग्राम आप यहाँ पर और देखें तो इसके अंदर हमने देखा है कि जो हमारा न्यूक्लियस है, ठीक है, न्यूक्लियाइड है हमारा, उसके चारों तरफ जो है न्यूक्लियस मेम्ब्रेन प्रेजेंट नहीं है। किसके अंदर, जो हमारी प्रोकैरियोटिक सेल है। जबकि हमारे जो यूकैरियोटिक सेल है, हमारी जो यूकैरियोटिक सेल है उसके चारों तरफ न्यूक्लियर मेम्ब्रेन प्रेजेंट है, इसलिए वो वेल डिफाइंड है, उसका शेप आप देख पा रहे हैं अच्छे तरीके से, जबकि प्रोकैरियोटिक सेल का जो शेप है वो वेल डिफाइंड शेप नहीं होता। तो इन चीज़ों को आप इसके अंदर याद रखेंगे। तो इसके बाद हम लोग आगे बढ़ते हैं सेल का शेप। तो जैसे मैंने आपको बताया कि हमारी सेल जो है, जो हमारी बॉडी के अंदर सेल है वो एक छोटा सा रूम है। तो ये रूम जो है ये हर जगह हमारे बॉडी के अंदर जो है अलग-अलग शेप का देखने को मिल सकता है। ये किस बात पे डिपेंड करता है? ये इस बात पे डिपेंड करता है कि उसकी पोजीशन कहाँ है बॉडी के अंदर। डिपेंड किस बात पे करता है वो, उसकी लोकेशन एंड उसके फंक्शन के बारे में, कि उसका लोकेशन कहाँ है और उसका फंक्शन क्या है। जैसे अगर मैं आपको बात करूँ, यहाँ पर आप देख रहे हैं कि एक सेल है हमारे पास जो इलोंगेटेड है और ब्रांच सेल है, यानी कि हम किसकी बात करें, न्यूरॉन की बात करें। तो जब हम न्यूरॉन की बात करते हैं, न्यूरॉन काफ़ी लंबी सेल हमें देखने को मिलती है, तकरीबन इसकी लेंथ कितनी है, 1 मीटर के करीब है। तो आप देख पा रहे होंगे ये ब्रांच सेल भी है, इसका एक न्यूक्लियस भी आपको देखने को मिल रहा है, ठीक है। तो इस तरीके से ये लंबी सेल है, ब्रांच सेल भी है और इलोंगेटेड सेल भी है। ऐसा क्यों है? ऐसा इसलिए क्योंकि हमारी बॉडी में जितनी भी हरकतें हो रही हैं उसके लिए जिम्मेदार कौन है, न्यूरॉन है। तो न्यूरॉन को पूरी बॉडी के अंदर कॉन्टैक्ट, कनेक्शन बनाए के रखना होता है, इसलिए हमारी सेल की सबसे लंबी सेल है। तो इस तरीके से आप देख पा रहे होंगे कि न्यूरॉन हमारी कैसी काफ़ी लंबी सेल है। जबकि कुछ हमारे पास स्मूथ सेल भी हैं, जैसे हमारी स्किन है, हमारी स्किन की जो सेल्स हैं वो कैसी हैं, स्मूथ है, क्योंकि उनका मसल्स वो कैसी होनी चाहिए, हम उसको स्ट्रेच भी कर रहे होते हैं, कंप्रेस भी कर रहे होते हैं, तो इस तरीके की हमारी सेल्स होती हैं वो। तो स्मूथ सेल है हमारी, मसल सेल हमारी क्या कहलाती है, स्मूथ सेल कहलाती है। तो इसका एक डायग्राम आप देख पा रहे होंगे, ये हमारा मसल सेल का डायग्राम है। इसी तरीके से कुछ सेल हमारे पास पॉलीगोनल है, जैसे हमारे लीवर सेल है, तो लीवर सेल जो है हमारी ये कैसी शेप में है, पॉलीगोनल शेप के अंदर है। तो आप यहाँ पर देख पा रहे होंगे ये हमारी किसकी शेप है, ये हमारी लीवर की, लीवर की सेल का शेप है। इसी तरीके से ब्रांच सेल भी है हमारे पास, जो हमारी पिगमेंटेड सेल है, जो हमारी स्किन का कलर बना रही है, वो हमारी कैसी है, वो हमारी ब्रांच सेल है, जैसे आप यहाँ पर ब्लू कलर की शेप में देख पा रहे होंगे।
तो इस तरीके से ये हमारी, इसी तरीके से एक हमारे पास सेल है जिसका जो जो कहलाती है डिस्कॉइडल सेल, यानी कि रेड ब्लड सेल। तो रेड ब्लड सेल हमारी डिस्कॉइडल सेल है, यहाँ पर आप उसका डायग्राम देख पा रहे हैं। तो इस तरीके से हमारी बॉडी के अंदर भी डिफरेंट टाइप की सेल्स देखने को मिलती है। वो किस बात पे डिपेंड कर रही है? वो इस बात पे डिपेंड कर रही है कि उसका फंक्शन क्या है बॉडी के अंदर। तो अलग-अलग फंक्शन के हिसाब से बॉडी की सेल जो होंगी वो अलग-अलग हो सकती हैं, ठीक है, इस बात को ध्यान रखेंगे। उसके बाद जो हम आगे पढ़ते हैं टॉपिक, वो हमारा है long largest cell animal cell. तो हमारी जो एनिमल्स हैं उसके अंदर जो सेल्स पाई जाती हैं, यानी जैसे हमने बात करी अलग-अलग टाइप की सेल पाई जा रही हैं, तो वो सबसे लंबी सेल कौन सी, सबसे बड़ी सेल कौन सी है? तो एनिमल सेल के अंदर अगर हम सर्च करते हैं जो जो सबसे बड़ी सेल हमें देखने को मिलती है वो ऑस्ट्रिच एग मिलता है। तो ऑस्ट्रिच एग ये आपको बेसिकली कॉम्पिटेटिव एग्जाम के मतलब से भी अच्छा क्वेश्चन है ये, कि अगर आपसे पूछा, पूछने लगे कोई आपसे कि लार्जेस्ट एनिमल सेल कौन सी है, तो आपको याद रखनी कि ऑस्ट्रिच एग हमारा सबसे बड़ी सेल हमें है, हमारे पास है। तो आप हैन के कंपैरिजन में देख सकते हो, यहाँ पर हैन का एग भी है और ऑस्ट्रिच का एग भी है कि वो उससे कितना ज़्यादा बड़ा है। इसी तरीके से हमारे पास लार्जेस्ट प्लांट सेल भी है। तो लार्जेस्ट प्लांट सेल जो हमारे पास है वो कौन सी है? एसिटेबुलेरिया। एसिटेबुलेरिया हमारे पास कैसी है? ये लार्जेस्ट प्लांट सेल है। तो यहाँ पर आप इसकी लीफ देख पा रहे होंगे एसिटेबुलेरिया की, तो ये तकरीबन six to ten centimetre large होती है। इसी तरीके से लॉन्गेस्ट सेल की अगर हम बात करें तो लॉन्गेस्ट सेल में हमारे पास, अभी हमने न्यूरॉन के बारे में डिस्कस करा है, तो न्यूरॉन हमारा जो है वो लार्जेस्ट सेल है, one metre in height. Height के अंदर उस कितना है वो वन मीटर के करीब हमारा हो जाता है। तो ये हमारी लॉन्गेस्ट एनिमल सेल है। इसी तरीके से लॉन्गेस्ट प्लांट सेल की बात करें तो हम्प हमारे पास एक ट्री है, उसकी जो ब्रांचेज होती हैं वो इतनी, जो उसकी सेल्स होती हैं वो कितनी हो जाती हैं, वन मीटर इन लेंथ में हो जाती हैं। जैसे हम ट्री आप देख पा रहे होंगे, जैसे भांग का पेड़ भी आप लोग कहते हैं, इंडिया में काफ़ी देखने को मिलता है हमारे आसपास। तो इस तरीके से ये सेल हमारी क्या कहलाती है, लॉन्गेस्ट प्लांट सेल कहलाती है। इसी तरीके से स्मॉलेस्ट सेल भी हमारे पास, जो पीपीएलओ है हमारा, बेसिकली पीपीएलओ या माइक्रोप्लाज्मा जो कहलाता है, ये हमारी क्या है, स्मॉलेस्ट सेल है। तो इसका डायग्राम भी आप यहाँ पर देख पा रहे होंगे पीपीएलओ का। तो इस तरीके से हमारे पास स्मॉलेस्ट सेल है। तो आगे बढ़ते हैं हम लोग। तो अगर हम वॉल्यूम के बात, बारे में बात करें, सेल का वॉल्यूम के बारे में बात करें, तो सेल का वॉल्यूम अगर हम देखें तो हमारी जो सेल का वॉल्यूम है हर एक ऑर्गेनिज्म के अंदर वो लगभग कैसा है, बराबर है। हर एक ऑर्गेनिज्म में सेल का, सेल का वॉल्यूम कैसा है, लगभग बराबर है। या आप अगर ये सोच रहे हैं कि जैसे एक एनिमल है हमारे पास और एक रैट है हमारे पास, तो एनिमल क्योंकि काफ़ी बड़ा है तो उसकी सेल जो होंगी वो बड़ी होंगी, और जो माउस है हमारे पास वो छोटा है तो उसकी सेल जो होगी वो छोटी होगी, ऐसा कतई नहीं है, ठीक है। हर किसी की सेल का जो वॉल्यूम है वो कैसा है, अप्रॉक्सीमेटली अगर एवरेज निकाला जाए तो सबका लगभग बराबर ही है। तो फिर फ़र्क कहाँ है, तो फिर फ़र्क है उसके अंदर नंबर ऑफ सेल्स में। अगर हम एलिफेंट की बात करें तो एलिफेंट के पास नंबर ऑफ सेल ज़्यादा होंगी और माउस के पास नंबर ऑफ सेल कम होंगी। तो जो जितना छोटा ऑर्गेनिज्म होगा उसके पास नंबर ऑफ सेल उतनी ही कम होंगी, मगर उनका जो वॉल्यूम है, ठीक है, वो कैसा है, सबका लगभग एक ही जैसा है।
तो अगर हम ह्यूमन की बात करें तो ह्यूमन बीइंग के अंदर इनफाइनाइट सेल होती हैं, जो अगर हम अंडरस्टैंडिंग पर्पज से उन चीज़ों को समझने की कोशिश करें तो लगभग ten to power fourteen cells एक ह्यूमन बॉडी के अंदर मिलती हैं। तो स्मॉल ऑर्गेनिज्म होंगे उनके अंदर नंबर ऑफ सेल कम होंगी और जो लार्जर एनिमल होंगे उनके अंदर नंबर ऑफ सेल ज़्यादा होंगी। तो अगर आपको मेरी वीडियो पसंद आई हो तो मेरी वीडियो को लाइक कीजिएगा, नई वीडियो के लिए मेरे चैनल को सब्सक्राइब करिएगा और अपने फ्रेंड्स में इसको शेयर ज़रूर करिएगा। तो आज के लिए इतना ही, शुक्रिया, धन्यवाद, थैंक यू।